के तो हेलो कम बेक्ट तो आधियों आजार प्लोंष घोसिन ऑफ लीनियर मोमेंने तो ऌने ल्ग Kens Inner चुर्विशान अ भी का इस ऑफ ल्यॉई नहीं गोार भी घो व्य भी तो कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम इसके बारे में लोग बात नहीं करना वाला है सिंपल कि आज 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 की टॉपिक है और कंजर्वेशन कि आफ लीनियर मोमेंटम मोमेंटम इसको हम लोग एक से डिनोट करते हैं यह एक वेक्टर क्वाइंटिटी आप लोग जालते हैं और मोमेंटम को प्रमॉला क्या वाता है मास इंटू लोग फिटी ठीक है अब यहां पर मुझे करेंगे यह वाला मास जो है न सारा का सारा मास को इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा M1 plus M2 plus dot dot Mn into velocity of center of mass is required to M1 V1 plus M2 V2 plus dot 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 यह वेक्टर पाइंट है अब यहाँ पर क्या करना है कि यह total mass of the system है यह chapter का नाम क्या है पर रहे है system of particles ठीक है तो यहाँ पर क्या है कि यह total mass यह system का mass है ठीक है छोटा चोटा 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 मास हम लोग काट के च्छोटा च्छोटा मास हम लोग काट करके total N times काटे है तो क्या हो जाएगा total mass को जोड़ेंगे तो M के बराबर आएगा है ठीक है capital N के तो यह हम लोग total mass जोड़ रहे है तो यहाँ पर क्या हो गया total mass of system into velocity of center of mass is equal to यहाँ पर क्या है तो M1 V1 vector plus M2 V2 vector plus यहाँ पर बिसे क्या आप लोग देखने मिला होगा total mass of the system ठीक है total mass of the system or velocity of velocity of the system basically बोल सकते है ठीक है net velocity of the system यानि velocity of center of mass ठीक है और mass of center of mass basically बोल सकते है ठीक है total mass को हम लोग एक point पर consider लगते है system के तो यह हो गया तो हम लोग चीज़ बोल सकते है ना momentum of center of mass is equal to total mass into velocity of center of mass ठीक है यह बोल सकते है तो यहाँ से हम लोग इसके जहें पर क्या रहतेंगे है तो momentum of center of mass is equal to यह individual particle जो अलाग पार्टिकल उसका हम लोग दिखेंगे तो इसका velocity इस तरफ V1 होगा मास छोटा सहीम है तो यहां पर क्या बोल सकते है तो यह फॉर्मुला नोट कर लिजिए आप लोग आप देखना क्या है basically कि यदि system पर क्या हो f net 0 यानि center of mass पर क्या लाग रहा हो तो f net 0 मतलब क्या है कि total force जो होगा न वो 0 होगा देखें f net is equals to 0 का मतलब क्या है देखें साथे पहली बात कि f net is equals to हम लोग क्या पढ़े हुए है n lm याद केजिए n lm ठीक है Newton's laws of motion में हम लोग क्या पढ़े हुए dp vector अपन में dt vector ठीक है यह टर्म क्या है 0 है तो क्या होगा कि dp vector divided by dt vector is equals to 0 यह 0 कब होता है कब हम लोग किसी चीज को differentiate करते तो 0 होता है जब यह चीज क्या हो constant हो यानि क्या है और यहां पर change भी denote कर रहा है यह पर प्रफाइनल जो चीज बड़ाबर होगा तब यह बड़ाबर होगा तो यह दो नों बड़ाबर है तो इसको क्या हो जाए होगा कि नहीं तो कब जीरो आता है मैं यह बता रहा हूँ जब यह condition होता है ठीक है मतलब क्या है constant होता है ओके क्या होता है टी वेक्टर इस इक्वस्टू कॉंस्टेंट तो इस तो यह हो गया condition मतलब क्या है कि जो इनिसियल मोमेंटम होगा वो फाइनल मोमेंटम होगा ठीक है तो यह condition यहां से हो गया हम लोग इसको अलग तरीके से भी है कर सकते है इसील मोमेंटम है कि यह बात हो गया तो अब दूसरे तरीका से तक इसका डेलिवेशन होगा तो इफ नेट इस इक्वस्टू जीरो का मतलब क्या होता है लिए इस एक्वस्टू जीरो यानि क्या है है शिस्टम पर चलोगा तो यह जैसा भाइथ में था तो रेस्ट इंद रहेगा चल रहा था तो चलता ही रहेगा रुका उबक्षाइगा भी रहेगा दाइन तो यहां पर यहां पर यह बात हो गया अब मतलब क्या है कि यह इस तरह चल रहा है तो इस तरह चलतर रहेगा जब तक इस पर एक इस एक्स्टरनल फोर्स ना लागे तक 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 तो यहां पर यह बात हो गया अब मतलब क्या है कि यह बोल सकते हैं कि यहां से यह बोल सकते है कि वेलोसिटी ऑफ सेंटर आफ मास हम लोग पढ़ गया है तो वेलोसिटी मैं प्लस दॉट डिवाइडेड बाइं फ्लस एंटू प्लस दॉट डॉट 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 इंगे यह जिस्टा इंगी तो लोग क्या लिग सकते हैं कि सब्सक्राइब करेंगे तो क्या हो जाएगा कॉंस्टेंट एक नया कॉंस्टेंट बनेगा चीक है यह क्या हो जाएगा एक नया कॉंस्टेंट बन जाएगा अब यह क्या चीज था यह चीज क्या तो यह क्या है इसको लो लिख सकते हैं कि यह वेक्टर वाइंट इस यह पर क्या है हैं फी बंध्यटर प्लस पी ट्ट्र प्लस डट अट उडट इस इकवास्ट बाइब अपाटिकल्स चीक है व्यक्तर सम उफ मेंट्व इंडिवाइट अपक्रिकल अलंग पार्टिकल उसका क्या वेक्टर सोम है अक क्या हो क्या हूंस्टेंट मतलब क्या है कि पी ओफ सिस्टम इस रिक्वास्टू कॉंस्टेंट का मतलब क्या है कि इस रिक्वास्टू फाइनल यही चीज है यहां पर भी प्रूफ हो गया इस अलग तरीके से प्रूफ कर सकते हैं अपना मर्ज ठीक है लेकिन मैं आप लोगो दो तरीके बता दिया हूं ठीक है ओके तो यह चीज हो गया यहां पर यहीं बात था कंजर्वेशन में कुछ नहीं था यह दो पार्टिकल है तो वहां पर हम लोग क्या अप्लाई कर सकते हैं यह हम लोग फॉम्ला जो प्लस नाई ने पढ़ते हैं तो एक्स डिरेक्शन में का मोशन जो होगा उसमें अलग इस तरह से अगरण है चिक है writes एकस य जो डायक्शन का एक ही एक्वेशन में रखना है एकस का टो एकस में और वाई का तो य जो नेगेटिव जारा हो तो उसका पड्स का बाइन गोल रहा हूं मास प्सका नहीं घ्रेटिव जा रहा है और दूसरे पो नेगेटिव लेना ही पड़ेग कर लेते हैं कि कल वाला जो देखेंगे तो अब लोग उसमें पर थोड़ा सा हे वी फॉस्टन में होता है न को लीजन में इसे कंजरवेशन ओफ मुमेंटम बढ़ी या क्वेस्टन बनता है तो को लिदे में देखेंगे लेकिन फॉरा सा कंसेप्ट को बिल्ड करने के लिए उ एक गन है यहां पर यहां से क्या निकलेगा बुलेट तो इस गन का टुटल मास क्यापिटल एम है और इसके अंदर जो बुलेट बुलेट है इसका जो मास है कितना है तो small m है ठीक है small m शुरुवात में यह किया था रेसमे सा basically जब बंदू को क्या चलाया गया ठीके गन को क्या चलाया गया बतलब के सिंपल तरिका क्या है कि यहांपधर क्या infinite 0 सिस्टेम पर क्या infinite 0 मतलब क्या कि कोई external force आया नहीं ज़िए जब निकलता है तो बंदुक क्या करता है पीछे की तरह बादता है पीछे की तरफ क्यूं लोगों को को अभी समझ में आएंगा दिक्या सबसे पहली बात कि infinite 0 है यानि external forces system पर क्या 0 है क्या होगा momentum क्या होगा constant होगा यानि P initial is equal to P final होगा यानि इस system का मैं बात कर रहा हूं तो सुरुवात में क्या है कि सुरुवात में तो momentum 0 है क्यों कि कुछ भी चल रहा है simple रुका हुआ है बात में क्या हुआ कि यह जो अब यह क्या है कि इसका velocity हम लोग माल लेते है वी है बैसे कि इसके पास कुछ momentum आ गया होगा तो उसका value बताना चीक है required speed तो यू माल लेते है उसका velocity ठीक है और यू का value find करना है plus capital mass into यू यहां से यू का value यू जब find करेंगे इसको इहां लाकर तो यू इसको मान के सॉल्फ कर रहे थे तो हम लोग को यहां पर यह माइनस साइन इंडिकेट क्या कर रहा है कि इसको जब पॉसेशिव माने तो इसको निगेटी मानिए तो जो यहां पर बात यह है कि बुलेट इतना तेज भागता है और थोरा सा क्यों भागता है तो इसलिए क्यूंकि जो बुलेट होता है उसका मास कितना होता है तो बहुत बहुत निगलिजिवल लगवर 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 तो इसलिए यहां पर इस तरह होता है इसको जब ना तो मास कितना होगा इसका तो बैसिकली हो जाएगा आपको 40 ग्राम है ना 40 ग्राम दिए थाल्द इसको केजिए बदलना है ना इन्चू वेलाउसिटी यू से यू माल लेते चाहिए तो कितना टाइम सोगा भी पता चल जाएगा यहां पर फोर फोर्जा और यह हंड्रे फोर हंड्रेड्ड वी इस इक्वस्तिघे थे लोकी इसका मन हैं तो अप लोग को होई है यह क्या चिंशका तो गन का जाहें जा निजर्दक्था यूज है तो वी इस इक्वस्तु यू बट्डच चार सो मतलब क्या है कि जो ग्रीट का वेलाउसिटी होगा उसका चार सो करेंगे क्या मिलेगा तो गन का विलोसिटी मिलेगा इस कंडिशन में इसका मास 16 kg और बुलेट का मास 40 ग्राम होता है अलगलग कंडिशन में तो आप लोगों को यह बात है समझ में आगे बहुत सिंपल क्वेश्चन था तो समझ में आप लाइक कर दिए का चैनल पड़ाएं चैनल को सब्सक्राइब करें चलते जहीं जाराएं